नमस्कार दोस्तों और क्या हाले तो दोस्तों Realme 8 डिवाइस के अंदर कुछ सेकंज के लिए Realme UI 3.0 का Early Access Application लाइव हुआ था जहां पर भी या काफी सारी यूजर्स ने फॉर्म को सक्सेस्विली सब्मीट कर दिया था और फाइनली जो जो यूजर्स अप्रू हो चुके हैं उनना सभी यूजर्स को UI 3.0 का जो Early Access अपडेट है वो मिल चुका है वेल आपको अल्रेडी पता है जो अपडेट मिला है वो एक बीटा अपडेट है एंड बीटा अपडेट के अंदर हमेशा जो बग एंड जो प्रॉबलम होता है वो कॉमनली देखने को मिलता है एंड Realme UI 3.0 का Early Access अपडेट Realme 8 डिवाइस के अंदर इंस्टॉल करने के बाद जो इंटरनल माइक्रोफोन है उसमें एक बग देखने को मिल जा रहा है यानि कि जो इंटरनल माइक्रोफोन है वो दोस्तों प्रॉपरली 100% वर्क नहीं कर रहा है वेल गाईज आज इसी प्रॉबलम के बर में बात करेंगे सोलूशन आपको मैं डेफिनेटली बताऊंगा लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इससे टैप की वीडियो और देखना चाते हो नीचे सब्सक्राइब बटन मिलेगा दबा देना एंड बेल आइकन को ज़रू से प्रेस कर देना आपको हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन बैक टू बैक मिलते रहेगा तो दोस्तो सबसे पहले आप लोग देख लो ये एक Realme 8 डिवाइस है जहाँ पर भीया Realme UI 3.0 का जो ट्राइल अपडेट है वो दोस्तो अल्लेडी इंस्टॉल है यानि कि C.01 व रेकॉडर में न मैं आपको रेकॉडिंग करके दिखा देता हूँ आप लोग ना खुद ही सुन लो और यहाँ पर दोस्तो मैंने रेकॉडिंग को चालू कर दिया है हेलो दोस्तो मेरा नाम है उदे एंड आप लोग वाच कर रहे हो यूएम के टिक चैनल वेल अगर हम कुछ clear है यानि कि जो internal microphone है वो smoothly काम कर रहा है बिना किसी problem के वेला दोस्तो calling के time पे भी मुझे microphone के regarding कोई problem देखने को नहीं मिला है यानि कि दोस्तो calling के time पे सामने वाले person को जो मेरा आवाज है वो दोस्तो बहुत ही अच्छे से सुनाई दे रहा है तो मतलब कोई problem नहीं है वेला दोस्तो मुझे लगता है ये वाला जो problem है न वो कुछ ही percent users को देखने को मिला है और बाकी के users को जरा भी microphone के regarding problem देखने को नहीं मिला है और obviously दोस्तो ये एक beta update है तो इसमें न दोस्तो थोड़ा बहुत जो problem है न छोटा मोटा वो दोस्तो definitely देखने को मिलने वाला है तो आप लोगों को न कुछ दिनों के लिए आदत डालनी होगी जब तक stable update नहीं मिल जाता है तो अगर आपकी device के अंदर internal microphone को लेके problem देखने को मिल रहा है तो जो solution है वो मैं आपको one by one finally बता देता हूँ basically दोस्तो आपको सबसे पहले setting open कर लेना है देन privacy वाले setting में जाना है और यहाँ पर दोस्तो आपको microphone access का एक option देखने को मिलेगा जिसको आपको एक बार off and on कर लेना है well a full chances है कि आपका जो problem है वो fix हो जाएगा and जो microphone है वो smoothly काम करेगा लेकिन अगर फिर भी properly काम नहीं करता है न तो आपको दोस्तो एक बार device को power up button प्रेस करके restart कर लेना है definitely guys जो problem है वो automatically solve हो जाएगा तो यह दोनों ही चीजों को एक एक बार try कर लो I think कोई दिक्कत आपको फिर देखने को नहीं मिलेगी और guys realme 8 realme UI 3.0 के उपर एक फिल review का वीडियो जल्द ही मैं चैनल के उपर upload करूँगा तो थोड़ा सा काम already हो चुका है and थोड़ा सा काम बाकी है तो all means bell icon को प्रेस करके subscribe करके रख दो and फिलाल दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर बस इतना ही उमीद है आपको यह वाला वीडियो पसंद आया होगा और जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना मिलता आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर तब तके लिए good day take care always be a smile